लोग कह रहे हैं चाइना की तरब से आने वाली असली गोलियों को रोकने का प्रवंद करो सरकार कह रहे हैं पले नकली गोलियों वाली पबजी बंद करो हमारा चाइना के समान के साथ तो धार्मिक भी नाता है क्योंकि रावन मेगनाथ और गुमकर्न का पुतला भी तो बही से बन कियाता है जनता की सुनते नहीं हैं सिर्फ करते हैं अपने मन की बाद देश की GDP माइनस है सरकार हर मुद्दे पर साइलेंस है इत बात से आप गोधी मीडिया के तो नाइक हो गए लेकिन एक बात आपको माननी पड़ेगी के आप लाइक से जड़ा डिसलैक होगे से लोग सबाच पावें आमादी पार्टी दा इको मेंबर पगवांतमान मजूद है उस समय समय ते अपने दाच देश दे कंबीर मुद्यानू अठोंदा दिखाई देंदा है उन चल रहे मौन्शून सैसेंच उसने देश दे कहीं मुद्य कवीता चप्रों के सपिकर दे सामने रखे ने आव तूसी भी सुनो पगवांतमान दी आणनामी कवीता बहुत बहुत धन्यबाद उपसवापती जी क्योंकि समय का भाव है और मेरी पार्टी को समय भी कम मिलता है तो बहुत बड़ी बड़ी लंबे बाशन हो चुके मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहूंगा मैं गागर में सागर बंद करना चाहूंगा कुछ लैने मैं बोलना चाहूंगा उसमें सब कुछ ही है सर मुझे उमीद है कि आपको बैल बजाने की जरूरत नहीं पड़ेगी कृपया अगर ध्यान से सुन लिया जाए देश की जीडीपी माइनस है सरकार हर मुझे पर साइलेंस है आज कल करते नहीं है वो काले धन की बात जंता की सुनते नहीं है सिर्फ करते हैं अपने मन की बात और जिसको सुन सुन कर अब तो दुखी अकाशबानी रेडियो के माइक हो गए लेकिन सरकार जी एक बात आपको माननी पड़ेगी कि इस बार आप सोशल मीडिया पर लाइक से ज़्यादा डिसलाइक हो गए देश के बेरुजगारो पकोडे तलो और भारतिय नसल के कुटे पालो सरकार जी अपनी हर जोजना की नकामी को कोविड के कंदे पर डालो ना तालियों से ना थालियों से करोना गया ना टॉर्च और मौम्बती की दिवालियों से करोना गया हां इस बात से आप गोधी मीडिया के तो नाइक हो गए लेकिन एक बात आपको माननी पड़ेगी कि आप लाइक से ज़्यादा डिसलाइक होगे पामे कविता पुरी होन तो पहला ही माएक बांदकार दिता गया सी पर जेडियां सत्रां कवीता च बोलियां गईयां ओदेज गंबीर मुद्यां चों सामलने बिरोर पोर्ट चैनल पंजाबी